आध्यात्मिक बल कैसे प्राप्त किया जाए? मनुष्य में तीन प्रकार के बल हैं, शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक। शारीरिक बल को चेष्टा के द्वारा मानसिक बल में रूपांतरित कर सकते हैं। मानसिक बल को साधना के द्वारा आध्यात्मिक बल में रूपांतरित कर सकते हैं। आध्यात्मिक बल सबसे शक्तिशाली है। इसे कैसे अर्जित किया जाए? निष्ठा से मानसिक बल और साधना से आध्यात्मिक बल अर्जित किया जाता है। जिसकी जितनी जिद, उसका मानसिक बल उतना अधिक। इस मानसिक बल यानी जिद को लेकर साधना में बैठने से आध्यात्मिक बल प्राप्त होता है। तुम लोगों के भीतर जिद या मानसिक बल मौजूद है। संकल्प से साधना में बैठो, आध्यात्मिक बल पाना कोई कठिन नहीं रह जाएगा। आप सबको अच्छा लगा है तो ज़रूर कमेंट करें, शेयर कीजिए अपने परिजनों को, दोस्तों को और लाइक कीजिए ताकि हम आनंद मार्ग के सिद्धांतों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। इसीलिए हमारा जो भी संदेश होगा आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगा।